यदि आप आर्टिकल को लेकर परेशान हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा कि किस टॉपिक पर आर्टिकल तैयार करें ताकि board exam में जो है इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में आपका जो आर्टिकल याद किए हैं वह आपको देखने को मिल जाए। अगर आप ऐसा समझ रहे हैं कि आप जो आर्टिकल तैयार कर रहे हैं और पता नहीं फंसेगा या नहीं, तो आपके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसे Important Articles बताने वाला हूं जिनमें से आपको कोई ना कोई जो है board exam के इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में देखने को मिल जाएगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर में इसमें से बहुत सारे जो है आर्टिकल देखने को मिले भी हैं और इन सारे आर्टिकल पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है। और अगर आप जो है इन Articles को तैयार करना चाहते हैं तो हमारे मोबाइल एप्लीकेशन Knowledgebeem पर जाकर PDF के रूप में डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो आप हमें कमेंट करेंगे तो मैं इन सारे टॉपिक्स पर जो है आपको आर्टिकल लेकर आ जाऊंगा। तो वे 10 Important Article कौन से हैं इस वीडियो में मैं आपके सा-, आपके साथ जो है डिस्कस करने वाला हूं और उन आर्टिकल को मैं इस वीडियो में आपको हेडिंग के साथ भी शो करूंगा, क्योंकि अगर आप हेडिंग तैयार कर लेते हैं तो भी आप आसानी से आर्टिकल लिख लेंगे। तो चलिए बगैर समय वेस्ट किए मैं आपको 10 Important Article बताता हूं जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आप अगर इन्हें लर्न कर लेते हैं तो मैक्सिमम चांस है कि आपको इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में इनमें से कोई ना कोई आर्टिकल देखने को मिल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट इस वीडियो की जो खास बात है वह यह है कि इसमें मैंने आर्टिकल को हेडिंग के साथ शो किया है ताकि आप हेडिंग को भी अच्छे से समझ सकें। तो चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि पहला जो सबसे Important Article है वह है आपका कोविड नाइन्टीन, अर्थात आपको कोरोना वायरस पर जो है अच्छे से आर्टिकल तैयार करना है। यहाँ पर देखिए मैंने हेडिंग दिया है, पहला इंट्रोडक्शन, दूसरा मीनिंग ऑफ कोविड नाइन्टीन अर्थात कोविड नाइन्टीन का अर्थ, तीसरा where did COVID nineteen come from, COVID nineteen कहाँ से आया, सिम्पटम्स ऑफ कोविड नाइन्टीन यानी कोविड नाइन्टीन के लक्षण, और पांचवा है प्रिवेंशन ऑफ कोविड नाइन्टीन यानी कोविड नाइन्टीन की रोकथाम, और छठा है treatment of COVID nineteen at home यानी घर पर कोविड नाइन्टीन का इलाज, और सातवां है कंक्लूसन अर्थात निष्कर्ष। तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है आर्टिकल है और यहाँ पर मैंने आपको हेडिंग शो किया। अगर आप इस आर्टिकल को अच्छे से तैयार करना चाहते हैं तो मैंने इस टॉपिक पर आर्टिकल जो है अच्छे से आपको प्रोवाइड किया हुआ है इसी चैनल पे, तो आप जाकर ज़रूर देखें। नहीं तो अगर आप मोबाइल एप्लीकेशन पे जाएंगे तो वहाँ आपको पूरा जो है आर्टिकल PDF के रूप में डाउनलोड देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो आप हमारे telegram channel पे जा सकते हैं और, अ, सीख सकते हैं कि कैसे आपको जो है PDF के रूप में सारे इंग्लिश के नोट्स को डाउनलोड करना है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं दूसरा जो Important Article है वह है पॉल्यूशन अर्थात प्रदूषण। इसमें आपको देखिए मैंने हेडिंग दिया हुआ है इंट्रोडक्शन, ठीक है, दूसरा है काइंड्स ऑफ पॉल्यूशन यानी पॉल्यूशन के प्रकार, तीसरा है how to check pollution, pollution को कैसे रोका जाए, और चौथा है कंक्लूजन अर्थात निष्कर्ष। तो यहाँ पर मैंने चार जो है बहुत इंपॉर्टेंट है हेडिंग आप लोग तैयार किया है ताकि आप अच्छे से जो इन टॉपिक पर, अ, आसानी से लिख सके और आपका जो है पॉल्यूशन वाला जो आर्टिकल है कंप्लीट हो जाए 120 130 वर्ड के आसपास। ठीक है, इसके बाद इस टॉपिक पर भी आपको मिल जाएगा पूरा, जितना भी मैंने यहाँ पर आपको शो किया है सब पर आपको देखने को मिल जाएगा आर्टिकल हमारे चैनल पर या फिर हमारे Knowledgebeem application पे जाएंगे तो वहाँ पे मिल जाएगा। इसके बाद तीसरा है वंडर्स ऑफ साइंस, और ब्लेसिंग ऑफ साइंस यानी विज्ञान के चमत्कार अथवा ब्लेसिंग ऑफ साइंस विज्ञान के वरदान, ठीक है, कि, किसी तरीके से पूछ सकता है। तो सेम यही लिखेंगे आप। पहला आपका हेडिंग हो गया इंट्रोडक्शन, दूसरा वंडर्स ऑफ वंडर्स और ब्लेसिंग ऑफ साइंस अर्थात विज्ञान के आश्चर्य अथवा वरदान, और इसके अंतर्गत आप हेडिंग डाल लीजिएगा फील्ड ऑफ ट्रांसपोर्ट यानी यातायात के क्षेत्र में एंड कम्युनिकेशन और संचार के क्षेत्र में, फील्ड ऑफ एग्रीकल्चर यानी कृषि के क्षेत्र में एंड इंडस्ट्री और उद्योग के क्षेत्र में, फील्ड ऑफ रिक्रिएशन मनोरंजन के क्षेत्र में एंड मेडिसिन और औषधि के क्षेत्र में। और तीसरा आपका हेडिंग है कॉन्क्वेस्ट ऑफ स्पेस यानी अंतरिक्ष की विजय, और चौथा आपका हेडिंग है कंक्लूजन निष्कर्ष, ठीक है। तो इस टॉपिक को आप तैयार कर सकते हैं। आप देखिए हेडिंग भी तैयार कर लेंगे तो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। इसके बाद आपका चौथा जो Important Article है वह है साइंस ऑफ ब्लेसिंग और कर्ज यानी विज्ञान एक वरदान अथवा अभिशाप, ठीक है। इसमें पहला हेडिंग है आपका इंट्रोडक्शन परिचय, दूसरा हेडिंग है साइंस एज अ ब्लेसिंग और गुड सर्वेंस यानी कि विज्ञान एक अच्छे नौकर अथवा वरदान के रूप में, और तीसरा है वंडर्स ऑफ साइंस विज्ञान के चमत्कार, और इसमें भी आप हेडिंग डाल सकते हैं ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन यानी यातायात और संचार, और इसके बाद एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्री यानी कि कृषि और उद्योग, और तीसरा मेडिकल साइंस यानी और चिकित्सा विज्ञान, और इसके बाद आपका रिक्रिएशन मनोरंजन, और इसके बाद आपका चौथा हेडिंग है साइंस एज अ कर्ज और बेड मास्टर यानी विज्ञान एक अभिशाप अथवा खराब मालिक के रूप में। इसके बाद आपका पांचवा हेडिंग है कंक्लूजन निष्कर्ष, ठीक है। तो यह आपके चार आर्टिकल हो गए, सब पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है। एक बार मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो है Knowledgebeem चैनल को एक बार Knowledgebeem चैनल के अबाउट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर मैंने जो है Knowledgebeem एप्लीकेशन को वहाँ पर दिया हुआ है, वहाँ पर से आप डाउनलोड कर सकते हैं और आसानी से जो है इंग्लिश का प्रिपरेशन कर सकते हैं। या फिर आप हमारे telegram channel पे जाएंगे तो वहाँ से भी तैयारी कर सकते हैं। telegram channel का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है, वहाँ पर मैंने बताया कि किस तरह से आप जो है PDF के रूप में सारे इंग्लिश के नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपका पांचवा है करप्शन भ्रष्टाचार। इसमें देखिए आपका पहला हेडिंग है इंट्रोडक्शन, दूसरा है हंगर फॉर मनी यानी धन के लिए भूख, तीसरा है काजेज ऑफ करप्शन यानी भ्रष्टाचार के कारण, और चौथा है रिमीडीज फॉर करप्शन यानी भ्रष्टाचार के लिए इलाज या भ्रष्टाचार से कैसे बचा जा सकता है, और इसके बाद आपका पांचवा है कंक्लूजन निष्कर्ष, ठीक है। इसके बाद आपका डॉरी सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है, दहेज प्रथा। इसमें पहला हेडिंग है आपका इंट्रोडक्शन, दूसरा है dowry in the past and the present यानी वर्तमान और बीते समय में दहेज, और तीसरा है इविल्स बुराइयां, और चौथा है कंडीशन ऑफ गर्ल्स पेरेंट्स यानी लड़कियों के माता माता पिता की दशा, और पांचवा है कंक्लूजन।
और इन सारे आर्टिकल पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है। अगर फिर भी आप कमेंट करेंगे तो मैं फिर से आपको न्यू वीडियो दे दूंगा इन्हीं सब टॉपिक पर, ठीक है। लेकिन अगर आप, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप Knowledgebeem एप्लीकेशन को जाएं, वहां से PDF के रूप में डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। बहुत सिंपल वर्ड्स में मैंने आप लोगों को प्रोवाइड किया है। इसके बाद सातवां आपका जो Important Article वह है the population problem in India, Bharat में पॉपुलेशन प्रॉब्लम यानी जनसंख्या की समस्या। पहला हेडिंग है इंट्रोडक्शन, दूसरा है इफेक्ट्स ऑफ ओवर पॉपुलेशन यानी अत्यधिक जनसंख्या के प्रभाव, तीसरा नीड फॉर फैमिली प्लानिंग यानी परिवार नियोजन की आवश्यकता, और चौथा step to check the population growth यानी जनसंख्या वृद्धि को रोकने के लिए कदम, और पांचवा है कंक्लूजन निष्कर्ष, ठीक है। इसके बाद हमारा आठवां जो आर्टिकल है वह है अनएम्प्लॉयमेंट अर्थात बेरोजगारी। इसमें पहला हेडिंग है इंट्रोडक्शन यानी परिचय, दूसरा है काजेस ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट यानी बेरोजगारी के कारण, तीसरा है some suggestion for solving the problem यानी इस समस्या को हल करने के लिए कुछ सुझाव, और चौथा आपका है कंक्लूजन निष्कर्ष, ठीक है। तो आप लोग अगर चैनल पर पहली बार है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो जो है लाता रहता हूँ board exam से रिलेटेड। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आपको board exam की कॉपी पे लिखना चाहिए, किस तरह से हेडिंग डालना चाहिए ताकि आपको पूरे मार्क्स मिले, ठीक है। इसका नौवां है the prime minister of India Narendra Damodar Das Modi. तो इसमें आपको देखिए इंट्रोडक्शन हेडिंग मिल जा रहा है, his birth मिल जा रहा है, his childhood उनका बचपन। इसके बाद चौथा है work in the political field यानी राजनीतिक क्षेत्र में कार्य, और पांचवा है his work at the prime minister यानी प्रधानमंत्री के रूप में उनका कार्य, और प-, और छठा है आपका कंक्लूजन निष्कर्ष। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं लास्ट आर्टिकल की तरफ। तो लास्ट आर्टिकल है इंपॉर्टेंस ऑफ गेम्स यानी खेलों के महत्व, और यह बहुत इंपॉर्टेंट जो है आपका आर्टिकल है। और इसमें आपका हेडिंग है इंट्रोडक्शन, दूसरा है एडवांटेजेस ऑफ गेम्स यानी खेलों के लाभ। इसमें आपका आप छोटा-छोटा हेडिंग देंगे strong the body, discipline, unity, confidence, competition, strength, career, और इसके बाद कंक्लूजन यानी आप जो है हेडिंग दे सकते हैं, ठीक है। तो यह थे 10 Important Article जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है board exam 2023 की दृष्टि से क्लास 12 के विद्यार्थियों के लिए। तो अगर आप चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे सारे वीडियो को नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, और अगर आपको किसी इन Articles में से किसी भी आर्टिकल पर अगर आपको वीडियो न्यू चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, नहीं तो हमारे telegram channel को विजिट करें, वहाँ पर मैंने बताया कि किस तरह से आप PDF के रूप में सारे इन आर्टिकल को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इंग्लिश के पूरे नोट्स को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चैनल के साथ बने रहिए। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video.